हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे कक्षा छः के विज्ञान के ऐठ ग्रेड अभ्यास पुस्तक के पाठ सात को। इस पाठ का नाम है बच्चों गति एवं दूरियों का मापन। तो बच्चों बिल्कुल भी देर न करते हुए चलते हैं इस पाठ के प्रश्न उत्तरों की ओर। बच्चों इस पाठ का जो प्रश्न क्रमांक एक है वो है दिल्ली व भोपाल के बीच की दूरी को प्रमुख रूप से किस मात्रक में व्यक्त किया जाता है? तो ये बच्चों किलोमीटर में व्यक्त किया जाता है। प्रश्न क्रमांक दो है, एक सेंटीमीटर के दस बराबर भागों में से एक भाग को क्या कहते हैं? इसे बोलते हैं बच्चों एक मिलीमीटर, ठीक है, क्योंकि एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर होते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, ये है वर्तुल गति का उदाहरण है। तो ये है बिजली के पंखे की पंखुड़ियों की गति, ये वर्तुल गति का उदाहरण है। प्रश्न क्रमांक चार है बच्चों, ये है फर्श पर लुढ़कती किसी गेंद में कौन सी गति पाई जाती है? तो ये बी नंबर वाला है बच्चों, सरल रेखीय गति व घूर्णन गति। यहाँ पर ना हो गया, ये ना की जगह पे आप वा कर लीजिएगा, ठीक। प्रश्न क्रमांक पाँच है, ऐसी गति जो निश्चित समय अंतराल के पश्चात अपनी गति को दोहराती है कहलाती है। तो उस गति को हम बोलते हैं आवर्ती गति, जो निश्चित समय अंतराल के बाद अपने स्थिति को दोहराती है। बच्चों अति लघु उत्तरीय प्रश्न का प्रश्न क्रमांक एक है, ये है प्राचीनतम से अत्याधुनिक परिवहन के साधनों के नाम लिखिए। तो इसका उत्तर हम लिखेंगे प्राचीनतम परिवहन के साधन पहले है बैलगाड़ी, दूसरा है साइकिल, तीसरा है बस और चौथा है नाव। अब ये अत्याधुनिक परिवहन के साधन, ये पहला है रेल, दूसरा है पानी का जहाज, तीसरा है हवाई जहाज। प्रश्न क्रमांक दो है, ये है किसी वक्र रेखा की लंबाई का मापन किस प्रकार करेंगे? तो इसका उत्तर आप लिखेंगे वक्र रेखा की लंबाई का मापन हम धागे की सहायता से कर सकते हैं। प्रश्न क्रमांक तीन है, बूझो अपने घर के सामने सीधी सड़क पर किसी वाहन की गति का प्रेषण कर रहा है, बताइए वाहन में कौन सी गति हो रही है? तो वाहन में बच्चों सरल रेखीय गति हो रही है। प्रश्न क्रमांक चार है, लुढ़कती हुई गेंद में किस प्रकार की गति होती है? इसमें सरल रेखीय व घूर्णन गति दोनों प्रकार की गतियां होती हैं। प्रश्न क्रमांक पाँच है, ये है एक समान मापन प्रणाली की आवश्यकता क्यों उत्पन्न हुई? तो इसका उत्तर आप लिखेंगे असमान मापन प्रणाली जैसे हाथ पैर उंगलियों की लंबाई से बहुत सी उलझनें होती थी, क्योंकि किसी के हाथ की लंबाई ज़्यादा थी, किसी की कम थी, इस कारण एक समान मापन प्रणाली की आवश्यकता हुई।
प्रश्न क्रमांक छः है, इन वस्तुओं को स्थिर तथा गतिशील वस्तुओं में वर्गीकृत कीजिए। तो यहाँ पर बच्चों मैंने स्थिर वस्तुएँ लिख दी हैं, टेबल, मेज, घर, दीवार, घड़ी, और यहाँ पर गतिशील वस्तुओं को लिख दिया है, लुढ़कती हुई गेंद, चलती हुई रेलगाड़ी, उड़ती चिड़िया, घड़ी की सुइयाँ। तो यहाँ से देखकर आप लिख लीजिएगा। प्रश्न क्रमांक सात है, किसी वस्तु की लंबाई दो दशमलव चौवन मीटर है, इसे सेंटीमीटर तथा मिलीमीटर में व्यक्त कीजिए। तो दो दशमलव चौवन मीटर को बच्चों जब हम सेंटीमीटर में व्यक्त करते हैं तो ये होता है दो सौ चौवन सेंटीमीटर, क्योंकि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। इसी को जब हम मिलीमीटर में व्यक्त करते हैं तो ये हो जाएगा 2540 मिलीमीटर, क्योंकि एक सेंटीमीटर में 10 मिलीमीटर होते हैं, इसलिए। प्रश्न क्रमांक आठ है, ये है वर्तुल गति क्या होती है, उदाहरण सहित समझाइए। तो इसका उत्तर आप लिखेंगे, जब कोई वस्तु वृत्तीय पथ के अनुदिश गति करे तो इस प्रकार की गति को हम वर्तुल गति कहते हैं, जैसे पंखे की पंखुड़ियों की गति। प्रश्न क्रमांक नौ है, लंबाई मापने लंबाई मापते समय हमें कौन सी सावधानियाँ बरतने की आवश्यकता होती है? तो यहाँ पर उत्तर लिखेंगे, लंबाई मापते समय हमें निम्न सावधानियाँ रखनी चाहिए। पहली है, पैमाने को वस्तु के संपर्क में इसकी लंबाई के अनुदिश रखना चाहिए। दूसरी है, जिन पैमानों के सिरे टूट टूटे हों तथा पैमाने पर शून्यांक स्पष्ट नहीं दिखाई दे रहा हो, ऐसे पैमानों की शून्यांक से माप लेने से बचना चाहिए। आप ऐसे पैमानों को कोई अन्य पूर्णांक जैसे जीरो दशमलव एक सेंटीमीटर काम में ला सकते हैं। तीसरा है, माप लेने के लिए आँख की स्थिति जिस बिंदु की माप ली जानी है उसके ठीक सामने होना चाहिए। प्रश्न क्रमांक दस है बच्चों, ये है आवर्ती गति क्या होती है, कोई तीन उदाहरण दीजिए एवं चित्र भी बनाइए। तो इसका उत्तर लिखेंगे, कुछ प्रकरणों में वस्तु की गति निश्चित समय अंतराल के बाद दोहराई जाती है, इस प्रकार की गति को आवर्ती गति कहते हैं। आवर्ती गति के निम्न तीन उदाहरण हैं। पहला है घड़ी की सुइयों की गति, दूसरा है झूले की गति और तीसरा है पृथ्वी की सूर्य के चारों ओर गति। तो यहाँ से देखकर बच्चों आप चित्र भी बना लेंगे। अब बच्चों प्रोजेक्ट कार्य आ जाता है। पहला ये है, अपने घर में स्थित वस्तुओं की सेंटीमीटर में नापकर उनकी माप को मीटर में बदलकर तालिका में भरिए। तो यहाँ बच्चों आप सभी के घर पे दरवाजे, खिड़की, पलंग, टीवी, अलमारी इस तरीके की चीज़ें होती हैं। तो इन्हें आपको इंची टेप लेकर सेंटीमीटर में नापना है, फिर उसे मीटर में बदल के लिखना है, क्योंकि सभी के घरों के दरवाजे, टीवी, खिड़की इनकी लंबाइयाँ अलग-अलग होती हैं, इसलिए मैंने ये रिक्त स्थान में छोड़ दिया है। आप अपने घर के खिड़की दरवाजे वगैरह नाप के यहाँ पर लिख दीजिएगा।
प्रोजेक्ट कार्य दो है, अपने आसपास गतिशील वस्तुओं को देखें व उनमें होने वाली गति के प्रक्रम को भी लिखिए। यदि आपको किसी वस्तु में एक से अधिक प्रकार की गति दिखाई देती है तो उसको भी तालिका में लिखिए। तो जैसे पंखा हो गया, इसमें वर्तुल गति पाई जाती है, रेल हो गई, इसमें सरल रेखीय गति होती है, घड़ी हो गई, आवर्ती गति होती है, गेंद हो गई, घूर्णन गति और सरल रेखीय गति होती है। इसमें घूर्णन गति, सरल रेखीय गति होती है, झूला है, दोलनी गति, साइकिल का पहिया है, घूर्णन गति, सरल रेखीय गति, सैनिक है, सरल रेखीय गति करता है, पृथ्वी आवर्ती गति और घूर्णन गति। तो बच्चों इस प्रकार से ये आपका चैप्टर भी कंप्लीट होता है। I think ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो बच्चों वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। आपसे मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।